रसगुल्ले नॉर्मली सभी खाना बहुत पसंद करते हैं, स्पेशली बच्चे जो हैं उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल Grahaniamazingkitchen में। आज हम रसगुल्ले बनाएंगे। आ, मेरे यहाँ सुबह जो है वो दूध फट गया था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं उसके रसगुल्ले बना लूँ और साथ ही साथ उसकी recipe जो है वो आप लोगों के साथ share कर लूँ। तो चलिए रसगुल्ले बनाते हैं, पर उससे पहले जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है, भाई जल्दी से subscribe कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही नई नई recipe सीखने को मिल सके और साथ ही आपको नए नए टिप्स भी सीखने को मिल सके। तो बिना देरी करें हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। रसगुल्ले बनाने के लिए सबसे पहले हम जो है फटे हुए दूध को छान लेंगे ताकि जो छेना है और जो पानी है वो अलग-अलग हो सके। अ, दूध को छानने के लिए आप देख सकते हैं मैंने जो है एक छन्नी यूज़ में ली है। अगर आपके पास छन्नी इतनी बड़ी छन्नी नहीं है तो आप जो है वो, अ, एक मलमल के कपड़े में भी जो है वो छेने को छान सकते हैं। अब मैंने छेने को अच्छे से छान लिया है और इस पानी को जो है वो हम, अ, अलग कर लेंगे। और इस पानी से जो है आप आसानी से, अ, आटा गूंद सकते हैं या फिर आप जो है इस पानी को सब्ज़ी में भी यूज़ में ले सकते हैं। इस पानी से हम आज अगर आटा गूंदेंगे तो आटा जो है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट गूंदेगा और रोटी भी जो है वो बहुत ही, अ, फूली फूली सी बनेगी और बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। अब जो है देखिए छेना जो है वो बिल्कुल, अ, पानी अलग हो चुका है इसमें से। तो अब हम जो है इसको एक कपड़े में बांध लेंगे। एक मलमल का कपड़ा मैंने लिया है और इसमें डालकर जो है इसको हम बांध लेंगे ताकि जो थोड़ा पानी और जो रह गया है वो भी अच्छे से अलग हो सके। देखिए मैं इसको इस तरह से अब बांध दूंगी, आप देख सकते हैं। अब इसको बांधने के बाद हम इसको वापस इसी छन्नी में रख देंगे और इसके ऊपर हम कुछ भारी चीज़ रख देंगे। मैंने जो है मसाला कूटने का मूसल मैं इस पर रख रही हूँ ताकि, अ, जो थोड़ा बहुत पानी और होगा वो बाहर निकल आएगा। तो अब आप देख सकते हैं, अ, पाँच मिनट के लिए मैंने जो है इसको ऐसे ही रख दिया था। अब हम इसको, अ, छेने को बाहर निकाल लेंगे एक थाली में। और आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ज़्यादा भी हमें इसको जो है हार्ड नहीं कर देना है, थोड़ा बहुत नमी रहनी चाहिए क्योंकि अब जो है हम इस छेने को मसलेंगे तो मसलने के लिए जो है वो थोड़ा सा इसमें नमी रहनी चाहिए।
अब इस छेने को हमें अच्छे से मसलना है। देखिए मैं इसको अलग अलग कर लेती हूँ अच्छे से चूरा करके, और अब हम इसको जो है अच्छे से मसलेंगे। हमें जो है हमारी हथेली का इस्तेमाल कर कर इसको मसलना है, बहुत अच्छे से मसलना है। तब तक मसलना है जब तक कि ये प्लेट को जो है वो छोड़ने ना लगे और एक साथ बंधने ना लगे, क्योंकि अगर हम इसको अच्छे से नहीं मसलेंगे, ये एक साथ अच्छे से बंधेंगे नहीं, तो जब हम इनको उबालेंगे तब ये जो है वो टूट जाएंगे पानी के अंदर, चाशनी के अंदर। तो देखिए मैं अपनी हथेली का इस्तेमाल कर कर इसको ऐसे मसल रही हूँ। देखिए ऐसे मसलना है, बिल्कुल ऐसे हथेली का इस्तेमाल करके। और आपको जो है ऐसा तब तक करते रहना है जब तक कि ये एक साथ बंधने ना लगे। अच्छे से मसलना है और कम से कम पाँच से दस मिनट तक आपको मसलना है। उसके बाद इसमें जो है हम एक चम्मच, छोटा चम्मच, बिल्कुल छोटा चम्मच जो है वो Maida मिला रहे हैं और इसको हम थोड़ी देर और मसलेंगे, करीब पाँच मिनट हम और इसको मसलेंगे। और उसके बाद हम जो है इसको अच्छे से मसल कर एक इसका बड़ा बॉल बना लेंगे। और अब इससे से हम जो है रसगुल्ले की छोटी छोटी सी बॉल्स हम बनाएंगे। और आपको अगर बड़े रसगुल्ले खाना पसंद है तो आप बड़ी बॉल्स बनाइए, और अगर आप छोटे छोटे खाना पसंद करते हैं तो आप छोटी बॉल्स बनाइए। पर इतना ध्यान रखिए कि आप जिस भी शेप की आप बॉल बनाएंगे, जब हम इसे चाशनी में उबालेंगे तो ये जो है वो डबल शेप की हो जाएंगी, क्योंकि पानी में ये जो है जब उबलेंगे तो ये स्पॉन्जी हो जाएंगे और इनका शेप जो है वो बढ़ जाएगा। देखिए यहाँ पर जो है करीबन आठ बॉल्स जो है वो मेरी बन गई हैं। तो अब हम जो है इन्हें उबालते हैं और उबालने के लिए हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें हम एक cup चीनी डालेंगे और चार से पाँच cup अब हम इसमें पानी मिलाएंगे। चाशनी जो है वो हमें ज़्यादा गाढ़ी नहीं रखनी है, पतली ही रखनी है, नहीं तो आपके जो रसगुल्ले जो हैं वो बॉयल ढंग से नहीं होंगे और फूलेंगे नहीं और वो चाशनी को सोखेंगे नहीं। तो जब हम इसमें पानी मिला लेंगे उसके बाद हम जो है इसको अब हम चलाएंगे। इसको जो है हमें ऐसे ही गैस पे नहीं छोड़ देना है, बल्कि जब तक चाशनी ये चीनी जो है वो पानी में मिल नहीं जाती तब तक हम इसे चलाते रहेंगे ताकि जो चीनी है वो अच्छे से घुल जाए। तो अब हम इसको अच्छे से चलाते रहेंगे।
अब आप देख सकते हैं कि जो चाशनी है वो पूरी तरह से बन चुकी है, चीनी इसमें जो है वो घुल गई है। तो अब हम इसको पाँच मिनट और थोड़ा सा पकने देंगे ताकि इसमें एक उबाल आ जाए। हमें जो रसगुल्ले जो हैं वो अच्छे से उबलती हुई चाशनी में डालना है, नहीं तो रसगुल्ले जो हैं वो फट सकते हैं। देखिए पानी में अब उबाल आ गया है। अब हम इसमें इन रसगुल्लों को छोड़ेंगे। धीरे धीरे करके छोड़िएगा, गैस थोड़ी धीमी कर लीजिएगा। और आपको इनको हिलाने के लिए चम्मच का इस्तेमाल अभी नहीं करना है। पहले आपको इनको अच्छे से इसमें डाल देना है और इनको थोड़ा सा उबलने देना है। बिल्कुल बिल्कुल खौलते हुए पानी में आपको इन्हें डालना है। तो अब हम इसको थोड़ा सा होने देंगे। पाँच मिनट हम इसको ऐसे ही पकने देंगे। पाँच मिनट हम इसको कोई चम्मच किसी चीज़ से नहीं छेड़ेंगे। अब पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि रसगुल्ले जो हैं वो थोड़े से ऊपर तैरने लग गए हैं। इसका मतलब जो है वो थोड़े पक गए हैं और थोड़ा इन्होंने जो है वो चाशनी को एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब हम चम्मच की मदद से इसको थोड़ा सा हिलाते रहेंगे। हिलाने का मतलब ऐसा नहीं है कि आप उनको डायरेक्टली टच करें, थोड़ा थोड़ा चाशनी लेकर हम इसके ऊपर डालते रहेंगे ताकि ये सब तरफ से अच्छे से पक जाए। अब हम जो हैं वो इसको थोड़ा सा ढककर पकाएंगे। तो अब हम ढककर जो हैं वो थोड़ा सा पाँच मिनट तक हम इसको ढक के रखेंगे। जब हम इसको ढकेंगे तो इसके अंदर जो है वो बबल्स बनेंगे और उस बबल्स में जो है रसगुल्ले अच्छे से पक जाएंगे। इस वजह से हम इसको ढक के पकाएंगे। अब पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम देखते हैं, देखिए रसगुल्ले कितने अच्छे से पक गए हैं और ऊपर जो है वो पानी में फ्लोट करने लगे हैं और इनका साइज़ भी काफ़ी बढ़ गया है। तो अब चाशनी का थोड़ा सा फ्लेवर और अच्छा करने के लिए मैं इसमें थोड़ी सी हरी ilaichi powder मिला रही हूँ। अब हमने इसमें हरा ilaichi powder मिला दिया है। तो अब हम इसको जो है वो आ, पाँच मिनट और ढककर पकाएंगे। तो अब हम जो है इसको ढक देते हैं। अब देखिए भाप जो है वो उसमें से बाहर निकलने लग गई है और कितनी ज़्यादा जो है रसगुल्ले झाग में बनकर कितने बड़े से हो गए हैं। तो अब हम इसको जो है खुले बर्तन में पाँच मिनट और पकने देंगे और रसगुल्ले जो हैं वो काफ़ी अच्छे से बन गए हैं। तो खुले में हम इसको पाँच मिनट अच्छे से पकने देंगे और जब ये पाँच मिनट में पक जाएंगे तब हम इसको निकाल लेंगे। तो अब जो है हमारे रसगुल्ले बिल्कुल रेडी हो गए हैं। हमने गैस बंद कर दिए हैं और अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। अब हमारे रसगुल्ले जो हैं वो ठंडे हो गए हैं। तो अब हम उसको एक बोल में निकाल लेते हैं, बोल में शिफ्ट कर लेते हैं।
अब हम जो हैं वो इसको ढक्कन लगाकर दो घंटे के लिए रेस्ट करने देंगे ताकि जो रसगुल्ले हैं वो अच्छे से जो चाशनी को एब्ज़ॉर्ब कर लें। तो देखिए rasgulla जो है वो कितना स्पॉन्जी बना है। आप जितना इसको दबाएंगे वो वापस ऊपर आ जाएगा और शेप भी बिल्कुल सही आया है और टूटने में भी काफ़ी स्पॉन्जी सा है और बहुत अच्छा लग रहा है। तो इस recipe को जो है वो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आप इसे ट्राई करिए, अपनी फैमिली को खिलाइए और फिर मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। और अगर आपको ये recipe पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर से लाइक करिए और ज़रूर से share करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो भाई जल्दी से subscribe कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही नई नई recipe सीखने को मिल सके और नए नए टिप्स सीखने को मिल सके। तो अगली बार फिर हाज़िर होती हूँ एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।